नमस्कार आप देख रहे हैं बिहार तक मैं हूँ आपकी साथ सुकर्निया सिंग सुप्रीम कोट से बीजेपी को बड़ा जटका लगा है तेरा जुलाई को हुए लाठी चार्ज मामले में सुप्रीम कोट ने सुनवाई से इनकार कर दिया है आपको बता दे कि बिहार में बीजेपी के प्रदर्शन के दौरान पुलस लाठी चार्ज हुई थी उसी दिन बीजेपी कारे करता विजेए सिंग की मौत हो गई थी विजेए सिंग की मौत मामले में बीजेपी पुलस लाठी चार्ज से मौत का आरोप लगा रही है अब इस मामले में याचिका करता की जांच की मांग वाली याचिका पर सुनवाई से सुप्रीम कोट ने इनकार किया है इसके साथ ही दायर याचिका पर सुप्रीम कोट ने याचिका करता को हाई कोट जाने की सलाती है बता दे कि बीजेपी कारेकरता भूपेश नारायन ने इस मामले में 20 जुलाई को सुप्रीम कोर्ट में याचिका दाखिल की थी 25 जुलाई को इस मामले की पहली सुनवाई हुई थी इस याचिका में पूरे मामले की CBI या SIT से जांच की मांगी गई थी गुपेश नारायन ने इस मामले में CM नितीश कुमार और डिप्टी CM तेजस्पी यादव को भी पक्षकार बनाया है जबकि मुख्य सचिव और DGP के खिलाफ FIR दर्ज करने की मांगी है इस पूरे मामले में अब सुप्रीम कोट की टिपनी आ गई है और सुप्रीम कोट की टिपनी के बाद वकील महेश जेट मलानी ने कहा की 13 जुलाई की घटना है ऐसे में कृपया हाई कोट को जल्द सुनवाई करने को कह दे सुप्रीम कोट ने हाई कोट से कहा की जल्द सुनवाई कर ले याचिका करता ने सुप्रीम कोट से अपनी याचिका को वापस लिया है दरसल बताते कि बिहार में शिक्षकों की नियुक्ती को लेकर पटना के गांधी मैदान से विधान सभा तक मार्च निकाल कर बीजेपी कारे करताओं को विधान सभा का घिराव करना था लेकिन इसी दौरान बीजेपी कारे करताओं पर पुलस ने लाठी चार्ज कर दिया था चलिए अब बताते हैं कि आखिर पूरा मामला क्या कुछ था दरसल 13 जुलाई को बीजेपी ने विधान सभा मार्च किया था शिक्षक भरती और तिजस्वी के स्तीफी की मांग को लेकर बीजेपी ने मार्च किया था डाक बंगला चौराहे पर पुलस ने बीजेपी के मार्च को रोका था मार्च के दौरान पुलस ने बीजेपी नेताओं पर लाठी चार्ज भी किया था पुलिस की लाठी चार्ज में बीजेपी के कई नेता समराठ चौधरी जैसे प्रदेश अध्यक्ष को भी लाठियों का सामना करना पड़ा था MP जनारदन सिंध सिग्रिवाल भी लाठी चार्ज में घायल हुए थे इसी बीच बीजेपी ने जिला महामंतरी विजय की मौत का दावा किया लाठी चार्ज में विजय सिंग की मौत हुई है ऐसा बीजेपी ने दावा किया प्रशासन ने विजय सिंग की लाठी चार्ज से मौत से सिधे तोर पर इनकार किया और अब उसके बाद ये पूरा मामला पहुँचा सुप्रीम कोट जहां सुप्रीम कोट ने सुनवाई से इनकार कर दिया है तो देखा आपने कि किस तरीके से 13 जुलाई को हुई लाठी चार्ज मामले में और बीजय पी कारेकरता की मौत मामले में बीजय पी को सुप्रीम जटका लगा है अब देखना होगा कि इस पूरे मामले पर आगे क्या कुछ कारवाई होती है बिहार की खबरों के लिए आप देखते रहिए बने रहिए बिहार तक के साथ